हेलो एवरीवन, जैसे कि लास्ट टॉपिक में हमने बात कर लेते एक्सटर्नल डायरेक्ट प्रोडक्ट के बारे में, तो उससे रिलेटेड हमारे कुछ एग्जांपल थे जो हमारे वीडियो को लंबे होने की वजह से रह गए थे। तो वो एग्जांपल लेके हम एक्सटर्नल डायरेक्ट प्रोडक्ट के बारे में कुछ बात करेंगे, जब जहाँ पे हमने एक्सटर्नल डायरेक्ट प्रोडक्ट का ऑर्डर फाइंड आउट करने का तरीका देखा था कि एक्सटर्नल जी वन और क्रॉस जी टू का यदि हम ऑर्डर फाइंड आउट करना है तो ऑर्डर एल सी एम क्या लेते हैं हम, order of A comma order of B, यही करते हैं। तो अब हम उसी तरीके से यहाँ पे जैसे हमारा जी वन क्या जेड टू, जी टू क्या हमारा जेड फोर के, तो इनका एक्सटर्नल डायरेक्ट प्रोडक्ट का जो ऑर्डर आएगा वो क्या आएगा वो हम देखेंगे वन बाई वन। तो फर्स्ट एग्जांपल है हमारा number of element in Z two cross Z four. तो जेड टू जेड फोर में हमारे number of total number of element जैसे कि हमें पता करना है। तो सबसे पहले हमारा जेड टू किस किस को में डिवाइड हो जाएगा, वन और टू को डिवाइड करता है जो टू है, फोर किस किस को डिवाइड करता है, वन टू एंड फोर को। तो अब इसमें जैसे हमसे पूछा जाए number of element order one, तो हम कैसे निकालेंगे, जिस जिसके पेयर का एलसीएम वन वन आ जाए, एल पेयर का एलसीएम वन आए, वो वो पेयर का हम number of element find out कर लेंगे। और जैसे कि हम पूछ जानते हैं number of element Z two में हमारा क्या होगा, five two five, order one के होंगे तो five one five two five N होते हैं, यूलर फाइव फंक्शन से आते हैं, ठीक। तो हमारा number of element of order one, order one के कितने होंगे, क्योंकि हम वन बाई वन सभी ऑर्डर के देखेंगे जितने भी पेयर पॉसिबल है। तो ऑर्डर वन के वन कोमा वन में आएंगे, फाइव पहले जेड टू का फाइव वन ऑर्डर के एलिमेंट निकालेंगे तो फाइव वन होगा, जेड फोर में वन ऑर्डर का एलिमेंट निकालेंगे तो फाइव वन होगा, फाइव वन की वैल्यू वन, फाइव वन की वैल्यू वन इक्वल टू हमारा वन आ गया, यानी कि वन ऑर्डर का एलिमेंट वन होगा। अब बात करें टू का, टू का सबसे पहले हमारा पेयर कौन कौन सा बनेगा, एक तो वन टू बनेगा, एक टू वन बनेगा, एक टू टू बनेगा, केवल यही तो बनेंगे। हम देख कौन कौन से पेयर लेंगे जिनका एलसीएम टू आए, इसका भी एलसीएम टू आ रहा है, इसका भी एलसीएम टू आ रहा है, तो इसका भी एलसीएम टू आ रहा है, तो ये तीन पेयर बनेंगे। अब इनके ऑर्डर टू के नंबर ऑफ एलिमेंट देख लेते हैं। जेड टू में, क्योंकि फर्स्ट में क्या आ रहा है जेड टू, जेड टू में ऑर्डर वन का कितने एलिमेंट है, फाइव वन होगा यानी कि वन होगा। जेड फोर में ऑर्डर टू के कितने एलिमेंट होंगे, फाइव टू होंगे यानी कि वन होगा। फाइव टू की वैल्यू हमारी वन होती है, टू की पावर वन माइनस टू की पावर जीरो, ये हम फाइंड आउट कर ही लेंगे, तो ये हमारी वन आएगी, ठीक, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अब बात करें टू वन में, जेड टू में ऑर्डर टू के एलिमेंट कितने होंगे, फाइव टू होंगे, उसकी वैल्यू हमारी वन है, यहाँ पर निकाली है। जेड फोर में ऑर्डर वन के एलिमेंट कितने होंगे, फाइव वन यानी कि वन होंगे, ये भी वन आ गया। अब टू टू कोमा टू एक पेयर बनना है जिसका एलसीएम टू है। जेड टू में फाइव टू ऑर्डर टू के एलिमेंट कितने होंगे, फाइव टू, जेड फोर में भी ऑर्डर टू के element five two, five two, five two की वैल्यू वन हो जाएगी, यानी कि ये तीन आ जाएगी, क्योंकि ये तीन पेयर हैं, इन, इन तीनों पेयरों का एलसीएम हमारा टू है, यानी कि ऑर्डर टू के जो नंबर ऑफ एलिमेंट बनेंगे इन दोनों तीनों का सम होगा, तो हम तीनों का सम कर लेंगे, ऑर्डर टू के हमारे कितने मिल जाएंगे, थ्री मिल जाएंगे।
अब बात करें number of element order three, अब तीन एलसीएम वाले देखेंगे तो हम इसमें देखें तो टू भी हमारा थ्री को डिवाइड नहीं करता, फोर भी हमारा, यानी कि इसमें कोई भी पेयर ऐसा नहीं आएगा जिसका एलसीएम थ्री हो। तो इसमें थ्री ऑर्डर के एलसीएम, थ्री ऑर्डर के नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। Number of element order four, order four के नंबर ऑफ एलिमेंट कितने होंगे हमारे, ये हम निकालने के लिए हम क्या देखेंगे किस किस पेयर का एलसीएम फोर आ रहा है। एक तो वन कोमा फोर का आएगा, एक टू कोमा फोर का आएगा। तो one comma four and two comma four में ले लेंगे। जेड टू में वन ऑर्डर का element five one, Z four में और फोर ऑर्डर का element five four, five four की वैल्यू क्या होगी, टू का स्क्वायर माइनस टू की पावर वन, यहाँ पे टू है तो एक पावर माइनस हो जाएगी, यानी कि इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी टू। तो one into two equal to two आ गया। अब जेड टू में टू ऑर्डर का एलिमेंट फाइव टू जिसकी वैल्यू वन होती है, जेड फोर में फोर ऑर्डर का एलिमेंट फाइव फोर, इसकी वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी टू। तो टू प्लस टू दोनों का, क्योंकि एलसीएम फोर आ रहा है तो इन दोनों का सम टोटल एलिमेंट देगा, तो हमारे टू प्लस टू क्या हो जाएगा फोर। अब total number of element Z cross Z two cross Z four में पूछा जाए तो वन प्लस थ्री फोर हो गया, प्लस फोर एट, ये जीरो, तो total number of element eight हो जाएंगे। अब इसमें गिवन है जेड, यदि कोई हमारा दो एक्सटर्नल डायरेक्ट प्रोडक्ट में हमारे जेड, जेड की टर्म है तो इन दोनों ग्रुपों को कब हम कहेंगे कि ये साइक्लिक है आपस में, कब कहेंगे यदि एम और एन हमारी दो नंबर गिवन है और एम और एन का जीसीडी यदि वन आ जाए तो ये जो हमारा एक्सटर्नल डायरेक्ट प्रोडक्ट होता है वो क्या बनाता है, एक साइक्लिक ग्रुप बनाता है। अब जैसे इसमें देखें इन दोनों का जीसीडी क्या है टू, यानी, यानी कि ये हमारा एक्सटर्नल डायरेक्ट प्रोडक्ट नहीं बनाएगा, केवल वो, वो product external direct product cyclic group बनाएंगे, मतलब साइक्लिक ग्रुप नहीं बनाएगा, ये केवल वो बनाएंगे जिनका जीसीडी हमारा क्या हो वन हो। अब बात करते हैं Z four cross Z three में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट की। तो इसमें सबसे पहले डी थ्री की बात कर लेते हैं हम। डी थ्री में हमने पीछे देखा था डी एन ग्रुप में टू ऑर्डर के एलिमेंट कितने होते हैं, डी थ्री में बात करें तो वो इक्वल टू थ्री होंगे। क्यों, यदि एन हमारा इवन हो, क्योंकि यहाँ पे थ्री क्या एन हमारा ओड हो तो टू ऑर्डर के एलिमेंट इक्वल टू एन होते हैं। यदि एन हमारा इवन है तो एलिमेंट टू ऑर्डर के एन प्लस वन होते हैं। वजह भी हमने देखी थी, हमारे सेंटर में तीसरी रो में एक एक्स्ट्रा एलिमेंट आ जाता है जो कि हमारा रिफ्लेक्शन दिखाता है। रिफ्लेक्शन हमारे टू ऑर्डर के एलिमेंट दिखाते हैं ऑलवेज। तो इसमें क्योंकि हमारा ओड है तो इसमें टू ऑर्डर के एलिमेंट कितने होंगे थ्री। अब बात करें वन ऑर्डर के तो हमारे क्योंकि वन थ्री को डिवाइड करता है तो फाइव वन हो जाएंगे, और थ्री ऑर्डर के क्योंकि थ्री भी थ्री को डिवाइड करता है तो फाइव थ्री हो जाएंगे। फोर की बात करेंगे तो फोर हमारा थ्री को डिवाइड नहीं करेगा और उससे ऊपर भी हो जाएगा, तो इसके हमारा जीरो हो जाएगा। ठीक, तो हमारा इसमें क्या क्या आएगा, सबसे पहले जेड किस किस को डिवाइड करता है हमारा, वन को करता है, टू को करता है, फोर को करता है। लेकिन डी में हम डिवाइड का रूल नहीं लगाते कि किसे डिवाइड करता है, क्योंकि डी में हमें डायरेक्ट पता होता है किसके एलिमेंट कितने होंगे, या तो फाइव की फॉर्म में निकलते हैं या टू, ऑर्डर टू के निकालते हैं तो हम या तो एन प्लस वन कर देते हैं यदि इवन हो, और ऑर्डर तो खाली एन होते हैं। तो इसमें हम जितने भी हो वन टू थ्री पूरा बना लेते हैं। अब यदि बात करें ऑर्डर वन के कितने एलिमेंट होंगे, तो जो जिस जिस पेयर का एलसीएम वन होगा वही होंगे। तो केवल वन कोमा वन का एलसीएम बना रहा है, तो हम वन कोमा वन जैसी करेंगे। तो जेड फोर में वन ऑर्डर के एलिमेंट कितने होंगे, फाइव वन, जिसकी वैल्यू वन होती है, इंटू डी थ्री में हमारे वन ऑर्डर के एलिमेंट कितने होंगे, क्योंकि थ्री वन को डिवाइड कर रहा है तो इस वजह से इसके फाइव वन हो जाएगा, तो फाइव वन की वैल्यू वन आ जाएगी, इक्वल टू वन हो जाएगा, तो वन ऑर्डर का हमारा वन हो गया। बात करें टू ऑर्डर की, टू ऑर्डर के हमारे सबसे पहले पेयर देखेंगे कौन कौन से बनेंगे। एक तो हमारा पेयर टू ऑर्डर का कौन सा बनेगा, वन कोमा टू, एक होगा हमारा टू कोमा वन, एक होगा हमारा टू कोमा टू, ऐसे तीन पेयर बनेंगे हमारे। ठीक, अब इसमें फर्स्ट में क्या आता है जेड फोर, सेकंड में आ रहा है डी थ्री। तो जेड फोर में वन ऑर्डर का एलिमेंट फाइव वन यानी कि वन, डी थ्री में टू ऑर्डर का एलिमेंट हमें पता है डायरेक्ट, क्योंकि यहाँ पे ओड है एन की वैल्यू, तो हमारे तीन होंगे, तो one into three equal to क्या आ गया हमारा थ्री, फाइव वन की वैल्यू क्योंकि हमारी वन होती है। अब बात करेंगे टू वन, जो हमारा पेयर बना है टू वन में टू कहाँ से आ रहा है, जेड फोर से, और जेड फोर में टू ऑर्डर के एलिमेंट कितने होते हैं फाइव टू, जिसकी वैल्यू वन आई है हम जब सोल्व करेंगे, इंटू वन ऑर्डर के एलिमेंट डी थ्री में, क्योंकि थ्री को वन डिवाइड करता है तो हमारा फाइव वन हो जाएगा, ये वन आ जाएगी तो इसकी वैल्यू वन आ गई। टू कोमा टू में टू, ये टू कहाँ से आ रहा है जेड फोर से, जेड फोर में टू ऑर्डर के एलिमेंट कितने होंगे हमारे, जेड फोर में टू ऑर्डर के एलिमेंट फाइव टू, तो हमारी इसकी वैल्यू वन होती है। डी थ्री में टू ऑर्डर के एलिमेंट कितने होंगे हमारे तीन होंगे, क्योंकि एन यदि हमारा ओड है तो उतनी एन के बराबर हो जाते हैं ऑर्डर ऑफ एलिमेंट, तो हमारे थ्री हो, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी यहाँ से थ्री। तो टोटल एलिमेंट कितने हैं three plus three plus one यानी कि सेवन। तो जैसे कि हमारे ऑर्डर टू के टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट क्या हो जाएंगे three plus three plus one यानी कि सेवन हो गए। अब ऑर्डर थ्री की बात करें, ऑर्डर थ्री में भी हम क्या देखेंगे एलसीएम किस पेयर का थ्री आ रहा है, तो हम यदि यहाँ पर देखें तो केवल वन कोमा थ्री का हमारा एलसीएम थ्री आएगा, इसके अलावा कोई और पेयर नहीं बनेगा। आप चेक भी कर सकते हैं। तो वन कहाँ से आ रहा है हमारे जेड फोर से, जेड फोर में वन ऑर्डर के एलिमेंट हमारा वन होता है तो वन होगा, इंटू थ्री कहाँ से आ रहा है हमारा डी थ्री से, डी थ्री में थ्री ऑर्डर का एलिमेंट कितना होगा फाइव थ्री यानी कि टू, तो ये हमारे टोटल एलिमेंट किसके ऑर्डर थ्री के आ जाएंगे टू। अब बात करें ऑर्डर फोर की, तो ऑर्डर फोर में हमारा पेयर क्या बनेगा फोर कोमा वन और फोर कोमा टू।
यही बनेगा हमारा। अब फोर कोमा वन में फोर किससे आ रहा है, जेड फोर से, यानी कि इसका number of element five four हो जाएगा। वन किससे आ रहा है, डी थ्री से, total number of element order one के हमारे वन आ जाएगा। तो इसका हमारे फाइव फोर की वैल्यू क्या होती है, टू का स्क्वायर माइनस टू की पावर माइनस टू की पावर वन इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा, टू। ये हमारा यूलर फाइव फंक्शन से आ रहा है, अगेन बता रहा हूँ। अब हमारा फोर कोमा टू, इसमें हमारा फोर कहाँ से आ रहा है, जेड फोर से, यानी कि इसकी वैल्यू फाइव फोर होगी, total number of element order four. D three से हमारा आ रहा है टू, तो इसके total number of element three हो जाएंगे, यानी कि हमारा इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, two into three equal to six, यानी कि फोर ऑर्डर के टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट क्या हो जाएंगे हमारे एट। ठीक, तो इस तरीके से हमारे यदि हमें टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट चाहिए सारे, तो सभी ऑर्डर के एलिमेंट को ऐड कर दें, तो eight plus eight sixteen plus two eighteen, यानी कि total number of element equal to क्या आ जाएंगे हमारे एटीन। सिमिलरली बात करेंगे डी थ्री में, डी थ्री में भी हम इस तरीके से डिवाइड कर लेंगे वन टू थ्री और वन टू थ्री। मैंने इसमें बताया था जब हम बात करें डी थ्री की, तो डी थ्री में क्योंकि हमारे टू ऑर्डर का एलिमेंट डायरेक्ट यदि वन है तो एन प्लस वन, ओड है तो हमारे डायरेक्ट एन, तो हमें डायरेक्ट मिलते हैं। तो हम इसमें ये नहीं चेक करते तीन को कौन कौन सा डिवाइड करेगा, केवल यदि तीन तक है तो वन से लेकर थ्री तक लिख देंगे, फोर तक है तो वन से लेकर फोर तक लिख देंगे, क्योंकि दोनों ही D three, D three into D three हैं, तो हमारा one into one two three one two three हो जाएगा। इनका हम आपस में पेयर चेक कर लेंगे। वन ऑर्डर के में क्या आएंगे one comma one, two order में क्या आएगा two comma one, two comma one comma two and two comma two, ये आ जाएंगे। थ्री ऑर्डर में हमारे क्या आ जाएंगे one comma three and three comma one, तो ये दो पेयर बन जाएंगे। तो इस तरीके से हम तीनों को आपस में ऐड कर लेंगे तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट आ जाएंगे। इसे मैं रिकमेंड करूंगा, साइड में मैंने इसका सॉल्यूशन भी दिया है, आप इसे देख के समझ, वीडियो पॉज करके समझने की कोशिश करें। यदि समझ नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। अदरवाइज आप यदि इसे खुद से करेंगे तो आपको बेटर समझ में आ पाएगा। अब प्रॉपर्टी ऑफ डीएन की बात कर लेते हैं। DN always are non abelian group. हमारा डीएन जो है नॉन एबिलियन ग्रुप होगा कब, यदि हमारी एन की वैल्यू या तो तीन हो या तीन से ज़्यादा हो, यानी कि हमारी डी थ्री या उससे ऊपर के जितने भी ग्रुप होते हैं वो हमारे नॉन एबिलियन ग्रुप होते हैं। जैसे कि हमने बात भी करी थी पहले ही वीडियो में कि हमारा सबसे छोटा एलिमेंट ऑर्डर कौन सा होता है नॉन एबिलियन ग्रुप का, सिक्स। तो इसी वजह से क्योंकि हमारी थ्री में कितने एलिमेंट होंगे, टू इंटू थ्री यानी कि सिक्स, तो ये यहीं से हमारे नॉन एबिलियन ग्रुप स्टार्ट हो जाते हैं। तो वहीं से हमारा लॉजिक आया। एक दूसरी प्रॉपर्टी भी है हमारी क्या, जो डीएन है वो आइसोमॉर्फिक होता है एसएन के, यानी कि डीएन और आइसो एसएन का जो बिहेवियर होता है वो सेम होता है। यदि एक साइक्लिक है तो दूसरा साइक्लिक होगा, एक एबिलियन है दूसरा एबिलियन होगा, एक में टू ऑर्डर के एलिमेंट दूसरे के टू ऑर्डर के एलिमेंट के इक्वल होंगे। इस तरीके से काफ़ी इसकी आइसोमॉर्फिक की प्रॉपर्टी को होल्ड करता है। ठीक, अब इसके बाद हम बात करेंगे subgroup के बारे में। subgroup बेसिकली होता क्या है, जो ग्रुप का जो हमारा सबसेट होता है वो ले लें। यदि हम किसी भी ग्रुप का कोई छोटा सा सबसेट ले लें और वो यदि ग्रुप की हमारी शुरू की चारों प्रॉपर्टी को होल्ड कर दे, क्लोजर, एसोसिएटिव, इनवर्स और आइडेंटिटी, ये चारों प्रॉपर्टी को यदि होल्ड कर दे तो वो हमारा जो सबसेट है वो हमारा subgroup हो जाता है। तो यहाँ पे ये दे रखा है a non empty set S of group G, हमने नॉन एम्प्टी सबसेट बोलेंगे, हालांकि यार सेट ही बोलते हैं, छोटा सेट ले लिया कि एक नॉन एम्प्टी सबसेट ले लिया किसी ग्रुप जी का, इस said to be a subgroup, हम इस एस को subgroup कहेंगे कब, S form a group under the binary composition, हमारे बाइनरी कॉम्पोजिशन में यदि वो subgroup बना दे। अब यदि हम बात करें सेट और सबसेट की, जेड हमारा सबसेट होता है, इंटीजर सबसेट होता है रेशनल नंबर, रेशनल नंबर का, और रेशनल सबसेट होता है रियल नंबर का, तो ये हमारे आपस में सबसेट होते हैं। इसका मतलब क्या है, यदि क्यू हमारा ग्रुप बनाएगा तो जेड भी बना देगा, मतलब नहीं हमारा जेड और क्यू, क्यू हमारा ग्रुप बनाएगा तो जेड भी, इस तरीके से हम इसे आपस में रिलेट कर लेंगे। एक अनदर चीज़ क्या है, E and G always a improper subgroup. ये हमारा कोई ग्रुप है, उसमें यदि इम्प्रॉपर subgroup पूछा जाए तो वो हमारे क्या होते हैं, एक तो आइडेंटिटी एलिमेंट का ग्रुप, एक खुद जी, ये इम्प्रॉपर subgroup होते हैं। उसके अलावा जितने भी हमारे subgroup बनते हैं वो हमारे प्रॉपर subgroup होते हैं। वन स्टेप टेस्ट भी है हमारा, किसका चेक करने का, subgroup चेक करने का। ये क्या होता है कि हम एक एलिमेंट, दो एलिमेंट लें एस से, ए और बी, और यदि उनका आपस में मल्टीप्लिकेशन करवा दें और वो भी एच में चला जाए तो यानी कि ये हमारा subgroup फॉर्म करेगा। या एक अनदर तरीका है, एक एलिमेंट एस से लिया, दूसरा भी एलिमेंट बी एस से लिया। अब हमने क्या करा, ए का यदि इन्वर्स एग्जिस्ट करता है तो हमने उसका ए इन्वर्स भी ले लिया, या यदि हमारा बी का भी इन्वर्स एग्जिस्ट करना चाहिए ग्रुप होने के लिए, तो subgroup यदि ग्रुप है तो हमारा, तो बी का इन्वर्स भी एग्जिस्ट करेगा, ए और बी का दोनों का इन्वर्स को एग्जिस्ट करेगा। तो अब की पहले तो हमने क्या करा था, ए और बी को आपस में मल्टीप्लाई करके चेक किया था क्या वो एच में आता है, यदि आता है तो वो subgroup की प्रॉपर्टी होल्ड करेगा ये वाला ग्रुप। और यदि हमारा अब की बार क्या करेंगे, हम ए और जो बी है इसका इन्वर्स साथ में मल्टीप्लाई कर लेंगे, यदि ये भी हमारा एच में आ जाए, subgroup में आ जाए, तो ये हमारा पूरा क्या होगा, subgroup होगा। तो ये वन स्टेप टेस्ट होता है। इसकी कुछ प्रॉपर्टी भी है subgroup की कि यदि हम किसी subgroup का यूनियन करें तो वो जरूरी नहीं जो यूनियन बन के टोटल हमारा एक ग्रुप बनकर आएगा वो भी हमारा ग्रुप होगा या subgroup होगा। वजह क्या है, वो केवल और केवल जब ही हो सकता है यदि हम ए हमारा, यदि हमने दो subgroup ले लिए ए एंड बी, इनका यदि यूनियन करें, यदि ए और बी दोनों हमारे क्या हैं, ग्रुप की प्रॉपर्टी को होल्ड करते हैं, तो ए यूनियन बी भी हमारा जरूरी नहीं है ग्रुप का एक सबसेट यानी कि subgroup बन जाएगा। वो केवल और केवल जब ही बनेगा या तो ए सबसेट हो बी का, या बी सबसेट हो ए का, यानी कि या तो ए बी को कंटेन करता हो या बी ए को कंटेन करता हो। यदि इन दोनों में से कोई सी भी कंडीशन होल्ड ना हो तो ये कभी भी हमारे यूनियन subgroup नहीं दिखाता। बात करें इंटरसेक्शन की, इंटरसेक्शन यदि हमारा ए और बी दो हमारे subgroup हैं और यदि हम इनका इंटरसेक्शन लें तो वो हमारा ऑलवेज subgroup होगा। वजह भी हमारी सिंपल है कि हम, क्योंकि इंटरसेक्शन में कॉमन एलिमेंट आते हैं तो ए के भी, क्योंकि ए हमारा subgroup है, बी भी हमारा subgroup है, तो इसके जो कॉमन एलिमेंट आएंगे वो भी हमारे subgroup ही तो होंगे, तो हमारे ए भी subgroup हो जाएगा। अब बात करें number of a subgroup in D N. अब हमने जेड एन में तो देख लिया था नंबर ऑफ subgroup निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, टो एन। टो एन की हम पीछे बात कर चुके हैं टो फंक्शन की, आइलर फाई फंक्शन के साथ। लेकिन यदि हमें number of a subgroup in D N पूछा जाए तो हमारा फंक्शन क्या होता है, tau n plus sigma n. Tau n हमारा क्या होता है, नंबर ऑफ डिवाइजर, जो कि यहाँ जैसा कि यहाँ होता है, प्लस इसमें एक सम टर्म और ऐड हो जाती है सिग्मा एन। सिग्मा एन का मतलब क्या होता है, जैसे सपोज हमारे डिवाइजर वन एंड थ्री आए हैं तो इसका सिग्मा एन क्या होगा, वन प्लस थ्री। जो हमारे डिवाइजर आए हैं उनका यदि हम आपस में सम कर दें तो वो जो आएगा वो होता है सिग्मा एन। तो हम यदि बात करें डी थ्री की, डी थ्री के मेरे नंबर ऑफ subgroup कितने होंगे, सबसे पहले इसके डिवाइजर चेक करेंगे। डी थ्री में कोई थ्री को कौन कौन डिवाइड करता है, वन एंड थ्री, तो इसके total number of divisor tau n की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी, प्लस और सिग्मा एन की वैल्यू क्या होगी, इन दोनों का sum three plus one four, तो फोर प्लस टू क्या हो गया हमारा सिक्स। अब बात करें डी फोर की, डी फोर में फोर को कौन कौन डिवाइड करेगा, one comma two comma four. अब इसमें टोटल नंबर ऑफ सब एलिमेंट कितने आ गए जो इसे डिवाइड करने हैं, टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर यानी कि टो एन हमारा वन टू थ्री, थ्री आ गए। अब इनका सम देखेंगे सिग्मा एन निकालने के लिए, तो वन टू प्लस वन हमारा थ्री आ गया, फोर प्लस टू हमारा सिक्स आ गया, तो इक्वल टू हमारा टेन हो जाएगा। ठीक, अब एक हमारी इसी से एक प्रॉपर्टी भी निकलती है, the group which is not cyclic but can can have a cyclic subgroup. एक ऐसा भी हमारा एक इकलौता ग्रुप होता है ये जो कि खुद साइक्लिक नहीं है पर ये साइक्लिक subgroup रखता है। तो ये कई बार हमारे सी पार्ट में पूछा जा सकता है कि डी थ्री क्या हमारा साइक्लिक subgroup होता है, साइक्लिक ग्रुप होता है, तो हम नो लिखेंगे, ये साइक्लिक ग्रुप नहीं होता। यदि इसमें पूछा जाए क्या डी थ्री साइक्लिक subgroup रखता है, बिल्कुल रखता है। डी थ्री में साइक्लिक subgroup तो होते हैं पर ये खुद साइक्लिक ग्रुप नहीं होता। ये हमारा एक सिंगल एग्जाम्पल है, एक्सेप्शन, तो इसे हमें याद रखना है। अब बात करें किसी भी ग्रुप का कि वो साइक्लिक है या एबलियन है, चेक करने का तरीका क्या होता है। यदि किसी ग्रुप का ऑर्डर प्राइम, प्राइम आ जाए, यदि किसी ग्रुप का ऑर्डर प्राइम आ जाए, प्राइम कौन होते हैं जो हमारे किसी से डिवाइड ना हो, जैसे वन थ्री फाइव सेवन इलेवन, इस तरीके के जो नंबर होते हैं वो क्या होते हैं हमारे प्राइम, जो किसी से डिवाइड ना हो। ठीक, तो यदि ऑर्डर ऑफ द ग्रुप इस तरीके का आ जाए, प्राइम नंबर आ जाए, तो वो जो हमारा ग्रुप होता है ऑलवेज क्या होता है, हमारा साइक्लिक होता है। अब यदि बात करें, यदि order of a group prime का प्राइम का स्क्वायर आ जाए, प्राइम की पावर नहीं, प्राइम का केवल स्क्वायर ही आए, यानी कि यदि ऑर्डर ऑफ अ ग्रुप हमारे यदि कोई भी प्राइम नंबर ले ले वन थ्री फाइव सेवन या कोई आगे कोई भी ट्वेंटी थ्री कोई भी हमारा जाए नाइनटीन, बहुत से प्राइम होते हैं, तो यदि प्राइम का स्क्वायर आ जाए ऑर्डर ऑफ द ग्रुप, यानी नंबर ऑफ अ एलिमेंट जितने ग्रुप में है वो किसके बराबर हो, प्राइम के स्क्वायर के बराबर, तो हमारा जो ग्रुप होता है वो हमारा हमेशा क्या होता है, एबेलियन होता है। पर ये जब भी होता है यदि प्राइम का स्क्वायर है, प्राइम की पावर क्यूब है तो जरूरी नहीं है वो एबेलियन हो, ठीक। तो यदि हमारा order of a group prime का स्क्वायर आ जाए तो हमारा ग्रुप एबेलियन होता है, यदि order of a group prime आ जाए इक्वल टू केवल प्राइम आ जाए तो वो हमारा सीधा साइक्लिक हो जाता है, ठीक।